जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन। तो सबसे पहले ब्रैकेट को यहाँ से हमें रिमूव करना है। तो पहला ब्रैकेट यहाँ पर एज इट इज़ आ जाएगा, प्लस का निशान है तो दूसरे ब्रैकेट की वैल्यू में भी कोई चेंज नहीं आएगा, ये भी यहाँ पर एज इट इज़ आ जाएंगी। अब यहाँ पर माइनस का निशान है तो इन वैल्यू के निशान चेंज होंगे, तो यहाँ पर आएगा minus minus plus four upon three minus plus minus iota. अब जो रियल नंबर्स हैं उन्हें एक साथ लिखेंगे और आयोटा की टर्म को एक साथ लिखेंगे। रियल नंबर्स हैं one upon three, four plus four upon three और आयोटा की टर्म्स हैं iota seven upon three plus iota one upon three minus iota. अब जो ये फोर है इसके डेनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर हम अपनी तरफ से वन लगा देंगे। अब डेनोमिनेटर का यानी कि थ्री वन थ्री का एलसीएम लेंगे तो हमें मिलेगा थ्री। ओके, तो ऊपर क्या वैल्यूज़ आएगी, ये एलसीएम लिया थ्री आया, ऊपर क्या वैल्यूज़ आएगी, जिनके नीचे थ्री दिया गया है उनकी ऊपर वाली वैल्यू सेम ही रहेगी। यहाँ पर डेनोमिनेटर में तीन है तो ऊपर वाली वैल्यू वन वो सेम ही आ जाएगी। यहाँ पर वन है एलसीएम थ्री आया है, इस वन को थ्री बनाना होगा तो हमें थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा, ऊपर वाली वैल्यू को भी थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा। फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व, देन प्लस का साइन एज इट इज़, फिर डेनोमिनेटर में थ्री है तो ऊपर वाली वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं आएगा, फोर एज इट इज़ यहाँ पर रहेगा। इसके बाद तीनों आयोटा वाली टर्म है, इनमें से हम आयोटा को कॉमन ले सकते हैं तो यहाँ पर प्लस का साइन लगाएंगे, आयोटा कॉमन लेने के बाद ब्रैकेट लगाएंगे, सेवन अपॉन थ्री आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर, क्योंकि आयोटा हमने यहाँ पर कॉमन ले लिया है। इसके बाद वन अपॉन थ्री, फिर आयोटा इसमें से कॉमन ले लिया है तो यहाँ पर बचेगा वन। अब देखो वन के डेनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर हम अपनी तरफ से वन लगा देंगे। अब जो रियल नंबर्स का एलसीएम हमने लिया था उसे सॉल्व करेंगे। One plus twelve plus four ये हो जाएगा सेवनटीन अपॉन थ्री। इसके बाद प्लस का sign iota as it is. Okay, अब जो ये तीन फ्रैक्शन हैं इनके डेनोमिनेटर का हमें एलसीएम लेना होगा, यानी कि थ्री थ्री वन का एलसीएम यहाँ पर थ्री ही होगा। इस थ्री थ्री वन का एलसीएम ये थ्री ही होगा। ऊपर वाली वैल्यू में जिनके डेनोमिनेटर में थ्री है उसमें कोई चेंज नहीं होगा, तो सेवन अपॉन थ्री है तो यहाँ सेवन आएगा, फिर वन अपॉन थ्री है तो यहाँ पर वन आएगा, फिर वन अपॉन वन है तो डेनोमिनेटर को थ्री बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी थ्री से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो वन इंटू थ्री यहाँ पर थ्री ही होगा। अब सेवनटीन अपॉन थ्री ये एज इट इज़, फिर प्लस आयोटा ये वाला प्लस आयोटा, इसके बाद सेवन प्लस वन ये एट होगा, फिर थ्री को माइनस करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव अपॉन थ्री। तो क्वेश्चन नंबर सात में हमें ये जो प्रॉब्लम दी गई थी उसे ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में हमने इस तरह से लिख दिया है। इसमें ए है, सॉरी, इसमें ए हो जाएगा सेवनटीन अपॉन थ्री और बी हो जाएगा फाइव अपॉन थ्री।